नमस्कार आदाप आप देख रहे हैं PNN 24 News खबर वही जो हो सही आज हम आपको खुलासा करने वाले हैं एक ऐसे डॉक्टर का जो तनखा तो सरकारी लेता है मगर पैसे की भूक में ये सरकारी नौकरी करने के बजाए गरीबों की सेवा करने के बजाए अमीरों की देख भाल करके उनकी सेवा करता है उनका ट्रीटमेंट करता है और पैसे की भूक में ये सरकारी नौकरी को एक किनारे रखके सरकारी तनखा ले करके अमीरों की खिदमत कर रहा है जी हाँ हम बात कर रहे हैं बेल्थरा रोट के डाक्टर फैजुर रहमान की डाक्टर फैजुर रहमान वैसे तो सरकारी डाक्टर है रतनपूरा के ब्लॉक में ये पोश्टेड भी है तनखा इनको सरकारी मिलती है मगर डाक्टर साहब ने सरकार का पैसा ले करके प्राइवेट अमीरों की खिदमत करने का अपना सपना पाल रखा है सुबा ग्यारा बजे से ले करके रात के आठ बजे तक बेल्थरा रोट के अपने आवास पे ये अस्पीटल बना रखे हैं और वहाँ बैट करके मोटी फीस और मोटी सुविधाओं के साथ सुविधा शुलकों के साथ ये बैट करके अमीर पेशेंटों को देखते हैं सरकार ने इनको मोटी तनखा दे रखी है जिसको ये घर पे बैट करके अमीरों को देखते हुए लेते हैं सरकार ने ये सोच करके मोटी तनका दिया, कि डाक्टर फैजुर रह्मान मौउ जनपत के रतनपुरा में, किसी भी हास्पिटल में बैठ करके सरकारी एस्पताल में, गरीबों का एलाज करेंगे, मगर डाक्टर फैजुर रह्मान साब को तो पैसे की भू कितनी सवार है कि उन्होंने सारी सीमाएं ही तोड़ दिया एकदम आप कह सकते हैं कि देशद्रो के तरीके का इन्होंने कुक्रित कर रखा है फैजुर रह्मान साब मउजनपत के रतनपुरा में पोश्टेड हैं मगर इनका आवास बेल्थरा रोड में है बेल्थरा रोड के अपने आवास पे इन्होंने एक बड़ा सा हॉस्पीटल बना रखा है कहा जाता है सूत्रों की माने तो ये बड़ा सक करोडों की संपत्ती डाक्टर फैजुर रहमान ने अपने चंद वर्षों के कारेकाल में ही खरीदी है इसको आए से अधिक संपत्ती का भी मामला माना जा सकता है डाक्टर फैजुर रह्मान अपने पोश्टेड जंगा पे पोश्टेड हॉस्पिटल पे जाते ही नहीं है बलकि अपने प्राइवेट हॉस्पिटल में सारा दिन बैट करके अमीरों की सेवाएं मोटी फीस लेके किया करते हैं सरकार तो इनको मोटी लंबी चोली तनखाये दे रही है तनखा का फ्री में लुथ उठाते हुए अमीरों की सेवा कर रहे हैं गरीब बेचारे दर बदर फिर रहे हैं फैजुर रह्मान साब को पैसे के आगे जनता की सेवा और खिद्मत भी नहीं देखाई देती है कहा जाता है कि डॉक्टर धर्ती का भगवान होता है आखिर ये कैसा भगवान है जो अमीरों का भगवान है और सिर्फ पैसे के लिए ही ये भगवान बना हुआ है डाक्टर साब से जब इस सम्मन में बात किया तो उन्होंने बड़ी बेशर्मी से देखी हमसे क्या कहा इन्होंने बड़ी बेशर्मी के साथ कहा कि मैं यहाँ जो प्राइवेट प्रैक्टिस करता हूँ वो private practice जब मेरी सरकारी practice खतम हो जाती है तब करता हूँ अब ये नहीं समझ में आता है कि डाक्टर साब की सरकारी practice सुबा ग्यारा से लेकर रात के 8 बेरे तक private चलती है और सरकारी practice इनकी कब चलती है सुने डाक्टर साब किस तरीके से अपनी सफाई दे रहा है अब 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 बिक परकिस अगर था कुछ को रहा हुआ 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 है। अगर था कुछ को रहा हुआ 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 अजय को जैय को आट चाट सिहको सकती आट का सबस्योंनगा hehehe यौ है। भूला सिस्टाओ प्रचु आम इ attic दूब्स Ini के मैं प्रचु का इसामाद। सिली सिल्डाप़। mm Android जय के देखा ज़िए इसका सुदॉख कार्फ नवर नम्गर्ण करा वा गजया है को आए है